दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो फॉन पे के थुरू मेरा यहाँ पर पांच लाग तका लोन अप्रूब हो चुका है यहाँ कि मुझे यहाँ पर पांच लाग तका लोन मिल जाएगा तो दोस्तों अगर आपको भी लोन लेना है अगर आप भी अपने मोबाइल फॉन से online loan लेना चाहते हो आप online loan के लिए apply करना चाहते हो तो इस वीडियो का आप पूरा जरूर देखे इस वीडियो में आपको online loan लेने का एक बहुती बहतरिन तरीका बताने वाले हैं जिससे आप maximum 5 लग तका loan ले सकते हो तो चलिए वीडियो को start करते हैं वीडियो काफे जिदा informative होने वाली है तो वीडियो का आप complete जरूर देखे और अगर आप channel पर new आरे channel को subscribe जरूर कर लेना तो चलिए start करते हैं ओके गईज़ तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैं अपने phone के screen पर आ गया हो तो चलिए आपको बताते हैं कि किस तरह से आपको phone pay के through lawn लेना है तो दोस्तो phone pay से lawn लेने के लिए आपको क्या करना है सबसे पहले आपको अपने phone pay application को open करना है और phone pay को open करने के बाद आपको क्या करना है आपको यहाँ से नीचे आना है और यहाँ पर आप देख पाओगे नीचे आपको एक option मिलेगा buddy loan ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हो तो आपको buddy loan के through loan मिलेगा तो आपको क्या करना है आपको यहाँ पर buddy loan पर click करना है और जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो इसके बाद यहाँ पर आप देख पाऊँगे थोड़ा यहाँ पर loading लेगा और loading लेने के बाद यहाँ पर आप देख पाऊँगे आपके समने body loan यहाँ पर open हो चुका है और यहाँ पर आप देख पाओगे नीचे आपर लिखा हुआ है Apply and Get Lawn Approval Instant यानि कि आपको यहाँ पर Lawn के लिए Instant Approval मिल जाएगा और आपको Lawn हैाँ पर मिल जाएगा तो Lawn लेने के लिए आपको क्या करना है यहाँ पर आप देख पाऊगे नीचे यहाँ पर आपको option मिलता mobile number का loan amount का personal email address का तो आपको नीचे जो 3 box मिल रहा है आपको 3 box को यहाँ पर फिल कर देना है सबसे उपर में आपको अपना mobile number डाल देना है और इसके बाद नीचे आप जितना भी amount का loan लेना चाहते हो आपको अपना loan का amount डालना है और इसके बाद सबसे नीचे आपको अपना कोई भी email ID यहाँ पर डाल देना है तो चली मैं आपको एक एक करके तिनो process को complete करके दिखाता हूँ सबसे पहले मैं अपना phone number यहाँ पर डाल देता हूँ यहाँ पर आपको इस तरह से paste कर देना है और इसके बाद आपको OTP यहाँ पर match हो जाएगा और इसके बाद नीचे आपको option मिलेगा loan amount का यानि कि आप जितने का भी loan लेना चाहते हो आपको amount यहाँ पर डालना है तो चली मैं आपको दिखा देता हूँ 1000 डाल के ठीक है तो आपको जितने भी amount का loan चाहिए आपको अपना amount यहाँ पर डाल देना है और इसके बाद सबसे नीचे आपको option मिलेगा personal email address का तो आपको अपना कोई भी email ID यहाँ पर डाल देना है तो चली मैं अपना email ID डाल देता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने यहाँ पर सारे option को fill कर दिया है तो इसी तरह से आपको सभी option को fill कर देना है और इसके बाद नीचे आपको option मिलेगा nest का आपको nest पर click करना है और इसके बाद यहाँ पर आप देख पाऊगे कुछ इस तरह का interface आपको देखना को मिलेगा और यहाँ पर आप देख पाऊगे उपर में लिखा हुआ है what type of loan यानि कि आप किस तरह का loan लेना चाहते हो आपको यह बस select करना है और नीचे आपको दो option मिलेगा एक मिलेगा personal loan का और दूसरा मिलेगा business loan का तो आपको यहाँ से जिस भी परकार का loan चाहिए तो आपको select कर लेना है तो चलिए मैं आपको select कर लेता हूँ personal loan तो इस तरह सापको select कर लेना है और इसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे कुछ इस तरह का new interface आपको देखने को मिलेगा और यहाँ पर आप देख पाओगे उपर में लिखा हुआ है What is your employment type? यानि कि आप अभी क्या करते हो? आपको यह बाद select करना है और निचे आपको तीन option मिलेगा एक मिलेगा sellerate का यानि कि अगर आप नोकरी करते हो, job करते हो तो इससे आपको salary मिलता है तो आप इसको select कर सकते हो इसके बाद निचे आपको option मिलता self-employed का यानि कि आप अपना खुद का कोई business करते हो तो आपको second में यह option मिलता है और इसके बाद निचे आपको option मिलता student का तो अगर आप student हो तो आपको student को select करना है लेकिन मैं आपको suggestion दूँगा कि आपको self-employed को select करना है या फिर आपको जो सबसे पहले नमबर पर option मिलता select का आपको इसी को select करना है इससे ज़्यादा chance रहता लॉन मिल लेगा तो चलिए मैं आपको self-employed को select कर लेता हूँ तो इसी तरह सबसे लेट कर लेना है और इसके बाद यहाँ पर आप देख पाऊगे फिर सबको new interface देखने को मिलेगा और यहाँ पर उपर में लिखा हुआ है what is your professional type यान कि आपका profession क्या है आप क्या करते हो आपको यह select करना है और नीचा आप देख पाऊगे आपको बहुत तरह option मिला दा है आप यहाँ से small business owner select पर सकते हो house help select कर सकते हो इसके बाद नीचा आपको बहुत तरह option मिल जाता है तो चलिए मैं आपको select कर लेता हु small business owner तो इस तरह से आपको select कर लेना है और इसके बाद नीचे आपको option मिलेगा do you have any business proof कि आपको मतलब कोई business proof है तो इसमें आपको कोई business proof नहीं देना है आपको just no पर click करना है और इसके बाद यहाँ पर आप देख पाऊगे फिर सापको new interface देखने को मिलेगा है और यहाँ पर personal details यानि कि आपको पना personal details यहाँ पर डालना है जैसे कि आपको पना date of birth यहाँ पर डालना होगा आपको अपना gender यहाँ डालना होगा आपको अपना highest equalification डालना होगा इसके बाद आपको पना pen card number डालना होगा और इसके बाद आपको अपना खुद का नाम यहाँ नीचे डाल इसके बाद आपको आगला प्रोसेस करना है, तो चली एक एक करके मैं अपना सारा डीटेल यहाँ पे डाल देता हूँ, तो इसी तरह सा आपको अपना यहाँ पर पूरा डीटेल यहाँ पे फिल कर देना है, तो चली यहाँ पर मैं डाल देता हूँ, तो यहाँ पर आप देख कर लेना है जैसे यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने graduate select कर लिया है तो इसी तरह से आपको select कर लेना है और इसके बाद नीचे आपको पना pen card number यहाँ पर डाल देना है तो अचली मैं अपना pen card number डाल देता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो अपना pen card number भी यहाँ पर डाल दिया है तो इसी तरह से आपको पना pen card number यहाँ पर डाल देना है और इसके बाद नीचे आपको option मिलेगा first name का तो आपका जो भी first name है आपको पना first name इस तरह से डालना है और इसके बाद नीचे आपको अपको अपना last name में आपको डाल देना है तो यहाँ पर आप देख पाओगे मैंने आपको सभी box को fill कर दिया है तो इसी तरह से आपको यहाँ सारा information डाल देना है और इसके बाद नीचे आपको option मिलेगा nest का आपको nest पर click करना है और जैसे आप nest पर click करोगे तो इसके बाद यहाँ पर आप देख पाओगे फिर सापको new interface देखना को मिलेगा और यहाँ पर आप देख पाओगे उपर में लिखा हुआ है intercommunication address यानि कि आपको अपना address यहाँ पर डालना होगा जैसे आपको सबसे उपर में option मिलता resident type यानि कि आपका resident क्या है अगर आप self honored हो तो आपको self honored select करना है अगर आपको नीचे बला option select करना है तो आप इसको भी select कर सकते हो अगर आप rent पर कहीं रहते हो तो आप rented को भी select कर सकते हो तो चली मैं आपना पिन कोड यहां पर डाल देता हूँ और फिर आपको आगे का प्रोसेस बताता हूँ तो यहां पर आप देख सकते हूँ मैं आपना पिन कोड भी यहां पर डाल दिया है तो इसी तरह से आपको तीनों आपसन को यहां पर फिल कर देना है और इसके बाद निचे आपको आपसन मिलेगा नैस्ट का आपको नैस्ट पर किलिक करोगे तो इसके बाद यहां पर आप द मन्थिली इंकम है आपको अपना मन्थिली इंकम यहां पर डाल देना है तो चली मैं आपको डाल देता हूँ 50 के ठीक है तो आपको इसी तरह से आपको जितना भी है आपको अपना मन्थिली इंकम यहां पर डाल देना है जैसे यहां पर मैंने 50 जार डाल दिया है तो इसी तरह आप जो भी आप डलना चाहते हो, आपको यहाँ पर डाल देना है, और इसके बाद नीचे आपको option मिलेगा, select your bank, तो आपको अपना bank यहाँ से select कर लेना है, आपका account जिस भी bank पर है, आपको select कर लेना है, जैसे यहाँ पर आप देख सकतो हो, मैंने state bank of India select कर लिया है, तो इसी तरह से आपको अपना bank यहाँ पर select कर लेना है, और इसके बाद यहाँ पर आप देख पाऊगे, नीचे आपको option मिलेगा, are you interested in credit card, क्या आप credit card में interested रखते हो, अगर आप interested रखते हो, तो आपको yes type करना है, अगर आप नहीं रखते हो, तो आपको no select करना है, तो चलिए मैं आपको no select कर लेता हूँ, तो आपको यहाँ पर तीनो option को fill कर देना है, और इसके बाद नीचे आपको option मिलेगा, submit का, आपको submit पर किलिक करना है, और जैसे आप submit पर किलिक करोगे, तो इसके बाद यहाँ पर आप देख पाऊगे, थोड़ा यहाँ पर loading लेगा, यहाँ पर लिखा हुआ है, your loan application has been accepted, यनि कि आपने जो loan के लिए application submit किया था, वो आपका application approve हो चुका है, यनि कि आप आपको loan मिल जाएगा, ठीक है, और आपके WhatsApp पर भी buddy loan के दुआर आपको message मिल जाएगा, यहाँ पर आप देख सकत हूँ मैं अपने WhatsApp को open करता हूँ और यहाँ पर आप देख पाओगे मेरे WhatsApp पर buddy loan के थुरो यहाँ पर message आ चुका है और यहाँ पर सारा कुछ लिखा हुआ है मेरा कितना का loan यहाँ पर approve हुआ है मुझे कब तक loan मिलेगा, यहाँ पर सारा कुछ लिखा हुआ है और दोस्तो अगर आपको loan चाहिए तो आपको यहाँ पर yes type करना है और अगर आपको loan को cancel करना है अगर आपको loan अभी नहीं चाहिए तो आपको यहाँ आपर stop type कर देना ठीक है इस तरस आपको stop कर देना है और जैसे आप stop करोगे तो इसके बाद आपको lawn यहाँ पर cancel हो जाएगा आपको यहाँ पर lawn नहीं मिलेगा ठीक है तो यहाँ पर मुझे आपको lawn नहीं चाहिए तो मैंने यहाँ पर stop type कर दिया है तो इसी तरह सापको type कर देना है और अगर आपको lawn चाहिए तो आपको यहाँ पर yes type कर देना है तो दोस्तो यही process था है इसी तरह साप phone पे के थुरू इसी तरह साप buddy lawn के थुरू lawn ले सकते हो मैंने आपको इस वीडियो में सारे चे इस्टे वा इस्टे बता दिया है कि किस तरह सापको lawn लेना है किस तरह सापको lawn के लिए apply करना है I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको वीडियो पसंद आई है वीडियो इंफर्मिटिव लगी है वीडियो को लाइक जरू केज़ेगा चैनल पर नियू आरे चैनल को स्क्राइब जरू कर लेना तो आज के लिए बस इतना है फिर मिलता है एक नई वीडियो में